Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं क्लेजन पुनर्विन्यास, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और यूजफुल टॉपिक है हमारे बीएससी लेवल के एग्जामिनेशंस के लिए। ORGANIC CHEMISTRY BSc second year का एक इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन है। सो क्लेजन पुनर्विन्यास क्या होता है, इसको जानने से पहले हमको जो है पुनर्विन्यास रिएक्शंस क्या होते हैं, जो रीअरेंजमेंट रिएक्शंस क्या होते हैं, उसको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो बेसिकली जो रीअरेंजमेंट रिएक्शंस या पुनर्विन्यास जो अभिक्रियाएं होती हैं, उन अभिक्रियाओं को कहा जाता है, उन ऑर्गेनिक रिएक्शंस को कहा जाता है जिनमें किसी अणु का, आ, कोई भी अणु का कार्बन स्केलेटन बदलकर मूल अणु का एक संरचनात्मक समावेश बनता है। आ, मतलब आ, जो है जैसे कि हमारा ये मान लेते हैं, ये हमारा आ, एक अणु है जिसमें आर एक उसका परमाणु है। तो बेसिकली इसमें क्या होगा, प्रायः कोई प्रतिस्थापी या जो सब्स्टिट्यूएंट होता है, एक परमाणु एक परमाणु से ये जो एक परमाणु से उसी अणु के किसी दूसरे परमाणु पर, जैसे कि हाँ ये हमारा ये एक अणु है, तो ये प्रतिस्थापी जो होगा हमारा आर मान लेते हैं, तो ये उसी जो है अणु के एक परमाणु से दूसरे परमाणु में चला जाता है, तो इस रिएक्शंस को हमको जो है पुनर्विन्यास या रीअरेंजमेंट रिएक्शंस कहा जाता है। ठीक है, ये हमारा जो है रीअरेंजमेंट रिएक्शंस है। तीन प्रकार के होते हैं मेन जो पुनर्विन्यास अभिक्रिया होते हैं, वन टू पुनर्विन्यास, पेरिसाइक्लिक रिएक्शंस और ओलेफिन रिएक्शंस। ठीक है, तो क्लेजन पुनर्विन्यास क्या होता है, जब एलिल एरिल ईथर को 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है तो एलिल समूह का ईथर ऑक्सीजन से पृथक होकर रिंग के कार्बन पर ऑर्थो स्थिति पर चला जाता है। इस अभिक्रिया को क्लेजन पुनर्विन्यास कहते हैं। जब रिंग, रिंग के दोनों ऑर्थो स्थान से घिरे सॉरी जब रिंग के दोनों ऑर्थो स्थान पहले से घिरे रहते हैं तब एलिल समूह पैरा स्थान पर आ, चला जाता है, पैरा स्थान ग्रहण करता है। ये बेसिक इसका इंट्रोडक्शन है। आ, ये हमारा रिएक्शन है मेन। तो क्या बेसिकली क्या कहता है ये हम क्लेजन पुनर्विन्यास कि जब एलिल एरिल ईथर को, ये हमारा एरिल एरिल जो एलिल एरिल ईथर है उसको 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है तो हमारा जो ये एलिल समूह होगा, ठीक है, C H two C H double bond C H two, ये ईथर ऑक्सीजन से पृथक होकर, ये ईथर ऑक्सीजन से पृथक होकर रिंग कार्बन के ऑर्थो स्थिति पर चला जाता है। ठीक है, ये हमारा बेसिकली, हाँ बेसिकली ये ऑर्थो स्थान पर चला जाता है, ये एलिल समूह जो होता है। आ, अगर यहाँ पे एक, अगर मान लो ये हमारे ऑर्थो स्थान पर पहले से, ऑर्थो स्थान पर पहले से घिरे रहते हैं, जब रिंग के दोनों ऑर्थो स्थान पहले से अगर घिरे होते हैं तो ये हमारा एलिल समूह जो होगा ये पैरा स्थान पर चला जाता है। तो ये बस जो है बेसिक रिएक्शन है हमारे क्लेजन पुनर्विन्यास का। इसका जो है हम मैकेनिज्म देखते हैं, क्रियाविधि।
क्या होता है क्लेजन पुनर्विन्यास का। यह एक सम्मिलित अंतः आणविक अभिक्रिया है। जब अभिगमन ऑर्थो स्थान पर होता है तब एलिल समूह जो है हमारा गामा कार्बन ऑक्सीजन के सापेक्ष रिंग के कार्बन के साथ जुड़ जाता है, अर्थात ऑर्थो अभिगमन में प्रतिस्थापी की मूल यौगिक के सापेक्ष प्रतिलोमित हो जाता है, किंतु पैरा अभिगमन में ऐसा प्रतिलोमन नहीं होता है। ठीक है, तो बेसिकली ये ऑर्थो पुनर्विन्यास की क्रियाविधि हम देखते हैं। ऑर्थो पुनर्विन्यास की क्रियाविधि में ये हमारा जो है एरिल एलिल ईथर, ईथर जो है हमारा, ये हमारा जो है एलिल समूह इससे जुड़ा हुआ है। आ, तो ये मैकेनिज्म में पहला, तो ये मैकेनिज्म में पहला क्या होगा, यहाँ पे जो डबल बॉन्ड है इसका जो है प्रतिलोमन हो जाएगा जब ये ऑर्थो स्थान पर जुड़ने वाला होगा, तो ये हमारा डबल बॉन्ड के साथ जो है ये ऑक्सीजन जुड़ जाएगा और ये हमारा हाइड्रोजन यहाँ से जुड़ेगा। फिर उसके बाद प्रोटो, प्रो, प्रोटोट्रॉपिक चेंज होगा हाइड्रोजन शिफ्ट पर, तो ये हाइड्रोजन शिफ्ट हो जाएगा हमारा ये ऑक्सीजन के पास, और ये जो है हमारा रिंग फिर से हमारा बन जाएगा, और ये हमारा एलिल समूह जो होगा ये आके ऑर्थो, ऑर्थो स्थान पर जुड़ जाएगा। तो ये ऑर्थो एलाइल फिनॉल कहलाता है और ये एक मोनोस्टेबल एरोमेटिक कंपाउंड, कंपाउंड है ये हमारा, ये जो ऑर्थो एलिल फिनॉल है। तो बेसिकली ये हमारा ऑर्थो स्थान पर जुड़ता है एलिल समूह, तो इस अभिक्रिया को जो है हमको, जो है हम क्लेजन पुनर्विन्यास कहा जाता है, ये जो है क्लेजर रीअरेंजमेंट रिएक्शंस भी कहा जाता है। तो ये इसका बेसिक मैकेनिज्म है और ये इसका बेसिक इंट्रोडक्शंस। आई होप कि आपको समझ में आया होगा और आपके लिए यूजफुल भी हुआ होगा ये टॉपिक्स। आपके बीएससी एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शंस हैं। अगर यूजफुल है तो प्लीज आगे की वीडियोस देखने के लिए प्लीज चैनल के साथ जुड़े रहिए, प्लीज सपोर्ट कीजिए, like share and subscribe to my channel and thank you so much for watching.